इस वीडियो के अंदर गाइस हम लोग बात करने वाले हैं partnership firm registration के बारे में। जी हाँ, क्या इसका प्रोसीजर रहता है, क्या क्या आपको डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट रहेगी, कब आपको रजिस्ट्रेशन चाहिए, कब आपको नहीं चाहिए, क्या प्रो है, क्या कौन से partnership firm के। तो गाइस ये सारी जानकारी आपको मिलने वाली है इस वीडियो के अंदर, तो पूरा वीडियो यहाँ पे जरूर देखिएगा। वीडियो को गाइस शुरू करने से पहले बताना चाहूँगा, अगर आप लोग एक एक्सपर्ट के थ्रू अपनी partnership firm के रिगार्डिंग कंसल्टेंसी लेना चाहते हैं या फिर सर्विस लेना चाहते हैं, लिंक मैंने आप लोगों को ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर रखी है। तो चलिए गाइस शुरुआत करते हैं। तो गाइस सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि किन किन चीज़ों की partnership firm के लिए आपको रिक्वायरमेंट रहेगी। तो यहाँ पे मिनिमम दो पार्टनर चाहिए, जो कि दोनों ऑब्वियसली बातें पार्टनर्स रहेंगे। मैक्सिमम में आप कितने भी पार्टनर्स यहाँ पे ऐड करवा सकते हैं। इसके अलावा गाइस जितने भी पार्टनर्स हैं उन सभी के बेसिक केवाईसी चाहिए होंगे, जिसके अंदर उनका पैन कार्ड हो गया और आधार कार्ड नंबर हो गया। साथ में जिस भी एड्रेस के ऊपर आप इस partnership firm को रजिस्टर कराना चाहते हैं, जो भी आपका बिजनेस एड्रेस होगा या फिर आपका जो भी कॉमन कम्युनिकेशन एड्रेस होगा, उसका भी आपको एक एड्रेस प्रूफ लगाना पड़ सकता है, जिसके अंदर आपकी इलेक्ट्रिसिटी बिल की कॉपी हो गई और उसके अलावा एक नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट हो गया या फिर कोई भी रेंटल एग्रीमेंट हो गया। अब गाइस बात करते हैं कि कितने टाइप की यहाँ पे partnership firm होती है। तो हमारे इंडिया के अंदर मेजरली दो टाइप की partnership firm होती है। एक होती है partnership firm without registrar of the firms, जिसको हम लोग आरओएफ भी बोलते हैं। एक होता है partnership firm with the registrar of firms. जी हाँ, तो देखिए जो विदाउट आरओएफ होती है, 90% जो हमारे इंडिया के अंदर पार्टनरशिप जो रजिस्टर होती है वो इसी टाइप की पार्टनरशिप होती है, कोई भी रजिस्ट्रार ऑफ फर्म के साथ में नहीं जाता है। उसका मेन रीज़न ये होता है कि एक तो without registrar of the firm जो है ईजी हो जाता है रजिस्टर करना, साथ में उसकी जो कॉस्टिंग होती है वो काफ़ी ज़्यादा कम आती है। वहीं पे अगर मैं आरओएफ की बात करूँ तो वहाँ पे कॉस्टिंग आपकी ज़्यादा आती है, लेकिन as compare to without ROF आपको चार मेन एडवांटेज मिल जाते हैं। अब वो एडवांटेज और प्रो क्या है वो आगे जाके मैं आपको बताने वाला हूँ। तो देखिए गाइस, पहले बात कर लेते हैं हम लोग प्रोसीजर की कि आखिर एक partnership firm इंडिया के अंदर कैसे बनाई जाती है। तो फर्स्ट स्टेप के अंदर सबसे पहले आपको एक पार्टनरशिप जो डीड है वो ड्राफ्ट करनी पड़ेगी। आप लॉयर की या किसी एक्सपर्ट की हेल्प यहाँ पे ले सकते हैं। साथ में उस डीड को आपको स्टैम्प पेपर के ऊपर प्रिंट करवा के नोटराइज भी कराना पड़ेगा। अब गाइस इस डीड के अंदर क्या होता है, मेनली इस डीड के अंदर आपका फर्म का नाम हो गया, आपका एड्रेस हो गया। फर्म का नाम आप अपनी मर्जी से कुछ भी रख सकते हैं, जैसे एक्स वाई जेड एंटरप्राइज हो गया या एक्स वाई जेड सॉल्यूशंस हो गया। जितने भी पार्टनर्स हैं उन सभी के नाम हो गए, प्रॉफिट एंड शेयरिंग रेशियो हो गया, नेचर ऑफ द बिजनेस हो गया, कब से आप बिजनेस को शुरू करना चाहते हैं वो डेट हो गई, कौन कितनी कैपिटल इसके अंदर इन्वेस्ट कर रहा है, प्लस अगर कोई झगड़ा हुआ पार्टनर्स के बीच में तो उसका क्या सॉल्यूशन होगा, टर्मिनेशन कैसे होगा, कोई रिटायर होना चाहता है तो वो कैसे होगा, तो ये सारे क्लॉज उसके अंदर मेंशन होते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैं आपको सैंपल दिखाना चाहूँगा। इस टाइप की partnership deed होती है, जैसे कि ये स्टैम्प पेपर के ऊपर ही है, लेकिन ये इस ई स्टैम्प पेपर के ऊपर बनी हुई है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं partnership firm का नाम वगैरह हो गया, उसका एड्रेस हो गया, दोनों पार्टनर्स के यहाँ पे कौन कौन कितनी कैपिटल लगा रहा है, उसके क्या क्या प्रॉफिट एंड शेयरिंग रेशियो वगैरह होंगे। तो ऐसे सारे टर्म्स और कंडीशन इस partnership deed के अंदर सिंपली तरीके से मेंशन होती है। अब गाइस अगर मैं बात करूँ ये कितने रुपए के स्टैम्प पेपर के ऊपर प्रिंट होगा, तो ये देखिए टोटली डिपेंड करता है आपके स्टेट के रूल्स और रेगुलेशन के ऊपर कि आपके स्टेट के क्या स्टैंपिंग के रूल्स है, और ये उसके ऊपर भी डिपेंड करता है कि कितनी कैपिटल आप partnership firm के अंदर इन्वेस्ट या फिर कॉन्ट्रीब्यूट कर रहे हैं। तो अगर मैं स्टैम्प पेपर की कॉस्ट की बात करूँ तो पाँच सौ रुपये से इसकी शुरुआत हो जाती है और कई स्टेट के अंदर ये तीन हज़ार रुपये, पाँच हज़ार रुपये तक भी जा सकता है। साथ में आपको इस स्टैम्प पेपर को जो है नोटराइज भी कराना पड़ेगा, यानी एक बार आपने जो है डीड ड्राफ्ट करके इसके ऊपर प्रिंट करवा ली तो आपको नोटराइज भी जो है यहाँ पे करवाना पड़ेगा लॉयर के थ्रू। अब गाइस बात करते हैं कि इसका क्या यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप रहेगा। यहाँ पे अब आपकी partnership deed जो है सिंपली तरीके से रेडी हो चुकी है। अब आपके पास में दो ऑप्शन है, अगर आप विदाउट आरओएफ जाना चाहते हैं तो आप डायरेक्टली जो है partnership firm का पैन कार्ड अप्लाई कर सकते हैं एनएसडीएल के थ्रू, या अगर लेट सपोज अगर आपको रजिस्टर ऑफ फर्म के साथ में जाना है तो सबसे पहले आपको अपनी डीड को जो है रजिस्टर ऑफ फर्म के साथ में यहाँ पे रजिस्टर कराना पड़ेगा। इसके जो रूल्स और रेगुलेशंस होते हैं वो भी स्टेट वाइज होते हैं। हर स्टेट के अंदर रजिस्ट्रार ऑफ फर्म्स का एक ऑफिस अलग से बना होता है। और मैं अगर कॉस्टिंग की बात करूँ तो पाँच सौ रुपये से पाँच पाँच छः छः हज़ार रुपये और कई स्टेट के अंदर तो बहुत ज़्यादा कॉस्टिंग आती है। गाइस आप स्क्रीन के सामने देख सकते हो इस टाइप का जो है रजिस्ट्रार ऑफ फर्म के थ्रू सर्टिफिकेट यहाँ पे इश्यू होता है, जिसके अंदर आपका partnership firm का जो रजिस्ट्रेशन नंबर मेंशन होता है, partnership firm का नाम वगैरह हो गया, नीचे आपको सिग्नेचर वगैरह देखने को मिल जाएंगे। और लेट सपोज अगर आपने ऑफलाइन अप्लाई किया है तो स्टैंप और सील वगैरह भी आपको देखने को मिल जाती है। अब गाइस अगर मैं बात करूं कि यार आरओएफ के साथ में आपको क्या मेजर एडवांटेज मिल जाते हैं, तो मेजरली यार आपको तीन एडवांटेज मिल जाते हैं। एक तो अगर आपकी फर्म जो है आरओएफ के साथ में रजिस्टर्ड है तो आप जो है फर्म के अगेंस्ट में या फिर जो पार्टनर्स है वो भी फर्म के अगेंस्ट में या फिर पार्टनर्स के अगेंस्ट में केस फाइल कर सकते हैं। मान लीजिए पार्टनर्स के बीच में झगड़ा हो गया, वो चाहते हैं कि फर्म के अगेंस्ट में मैं कोर्ट के अंदर केस फाइल कर दूं, तो वो डेफिनेटली तभी कर पाएंगे जब फर्म यहाँ पे प्रॉपरली आरओएफ के थ्रू रजिस्टर्ड होगी। इसके अलावा इस मान लीजिए फर्म को किसी थर्ड पार्टी के अगेंस्ट में केस फाइल करना है, आपका पैसा अटक चुका है, माल आपने डिलीवर कर दिया, तो उस केस में भी आपकी फर्म जो है प्रॉपरली यहाँ पे रजिस्टर होनी चाहिए। इसके अलावा इस अगर आप एलएलपी के अंदर या फिर प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के अंदर कन्वर्ट करना चाहते हैं तो उस केस में भी आरओएफ का जो रजिस्ट्रेशन होता है वो यहाँ पे रिक्वायर्ड होता है। अब गाइस बात करते हैं कि आपने यहाँ पे डीड क्रिएट करवा ली है, आप मान लीजिए आपने आरओएफ के साथ में जाना था तो आपने रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट वगैरह भी क्रिएट करवा लिया है। अब नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, तो इस केस में आपको सिंपली एक पैन कार्ड यहाँ पे क्रिएट करना पड़ेगा partnership firm का। partnership firm के नाम से अलग से एक सेपरेटली पैन कार्ड नंबर यहाँ पे इशू होता है। तो हमारे इंडिया के अंदर दो एजेंसी काम करती है, एनएसडीएल और यूटीआई, किसी के साथ में भी आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है तो आपको किसी भी पार्टनर का एक डिजिटल सिग्नेचर क्लास थ्री का डिजिटल सिग्नेचर आपको क्रिएट करवाना पड़ेगा। तो देखिए ये एनएसडीएल की वेबसाइट है, यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हैं और कैटेगरी सिंपली तरीके से आपको यहाँ पे फॉर्म मिल जाती है। लेकिन अगर आप ऑनलाइन अप्लाई करना चाहते हैं तो उस केस में आपको डीएससी वगैरह जो यहाँ पे क्रिएट करवाना पड़ेगा। वहीं पे गाइस अगर मैं ऑफलाइन की बात करूँ तो उस केस में आपको इस टाइप का जो है फॉर्म वगैरह फिलअप करना पड़ेगा और अपनी जो partnership deed वगैरह है उसके साथ में सिंपली आपको एनएसडीएल ऑफिस के अंदर जमा कराना पड़ता है।
और इसके ऊपर मेरा पूरा सेपरेट वीडियो बना हुआ है ऑलरेडी कि partnership firm जो है बेसिकली उसका जो पैन कार्ड होता है वो यहाँ पे कैसे क्रिएट होता है। गाइस एक बार जैसे ही आपका पैन कार्ड वगैरह बन जाता है, आपको जो है डिजिटल भी जो है पैन कार्ड इस टाइप का जो आपको ईमेल आईडी के ऊपर मिल जाता है, साथ में फिजिकल कॉपी भी आपका जो भी कम्युनिकेशन एड्रेस होगा वहाँ पे आपको मिल जाता है। उसके बाद में कुछ नहीं करना, आप सिंपली अपने बैंक के अंदर जाइए और एक करंट अकाउंट यहाँ पे अपने पैन कार्ड अपने डीड के बेसिस पे खुलवा सकते हैं। साथ में अगर आपने कोई एडिशनल सर्टिफिकेट अप्लाई किया है, जैसे कि आप उद्यम सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई कर सकते हैं जो कि एमएसएमई के अंतर्गत आता है। इसके अलावा शॉप एक्ट लाइसेंस होता है वो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, जैसे स्क्रीन के सामने देख सकते हैं ये दिल्ली का शॉप एक्ट लाइसेंस है। इसके अलावा टैन नंबर अगर आपने अप्लाई कर रखा है तो टैन नंबर के साथ में आप अप्लाई कर सकते हैं। तो इस तरह से गाइस आप सिंपली एक जो है करंट अकाउंट यहाँ पे ओपन कराएंगे, जैसे आपका पैन कार्ड वगैरह बन जाता है। गाइस जैसे आपका यहाँ पे करंट अकाउंट ओपन हो जाता है, फिर मान लीजिए एडिशनल कोई भी अगर आपको रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट चाहिए, मान लीजिए आपने जीएसटी की जो टर्नओवर के लिमिट्स है उसको क्रॉस कर रखा है, या अगर आप एक ई कॉमर्स बिजनेस में हैं, आप स्टार्टिंग से जीएसटी लेना चाहते हैं तो आप जीएसटी सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन ये सारे काम आपको तभी करने हैं जब आपके पास में प्रॉपरली पैन कार्ड है partnership firm का, आपके पास में प्रॉपरली डीड वगैरह है, तभी उसके बाद में आपको सारे ये सर्टिफिकेट वगैरह अप्लाई करने हैं। तो जैसे प्रोफेशनल टैक्स हो गया, जीएसटी हो गया, ट्रेडमार्क हो गया, ये सारी चीज़ें फर्दर वाली चीज़ें हैं। एक बार जैसे आपकी partnership firm यहाँ पे जो है क्रिएट हो जाती है। तो इस बात करते हैं कि यहाँ पे क्या क्या एनुअल कंप्लायंसेस वगैरह होते हैं। तो देखिए यहाँ पे सिंपली इनकम टैक्स आपको रिटर्न यहाँ पे फाइल करनी पड़ती है, क्योंकि अलग से आपको पैन कार्ड यहाँ पे मिला हुआ है partnership firm का, तो पूरे साल भर के अंदर आपको partnership firm की जो है अलग से आईटीआर फाइलिंग करनी पड़ेगी। आईटीआर फाइव करके फॉर्म जाता है जिसके अंदर आपको अपनी फर्म का प्रॉफिट या लॉस जो भी हुआ है वो आपको बताना पड़ता है। अगर लॉस भी है तो भी आप रिपोर्ट कर सकते हैं और उसको आप कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं नेक्स्ट ईयर के लिए, ताकि फ्यूचर के अंदर जो भी प्रॉफिट होगा उसके अगेंस्ट में आप सेट ऑफ कर सकते हो और अच्छा खासा इनकम टैक्स भी यहाँ पे बचा सकते हो। अगर आपने जीएसटी के लिए अप्लाई कर रखा है तो जीएसटी के कंप्लायंस आपको फुलफिल करने पड़ेंगे, जिसमें आप क्वार्टरली बेसिस पे या फिर मंथली बेसिस पे फाइलिंग वगैरह कर सकते हो। गाइस अगर मैं यहाँ पे ओवरऑल बेनिफिट्स की बात करूँ partnership firm के अंदर, तो मेजरली आपको दो बेनिफिट्स अच्छे खासे मिल जाते हैं। एक तो आपकी कॉस्ट बिल्कुल कम आती है और जो एनुअल कंप्लायंसेस भी है, अगर मैं कंपेरिजन करूँ एलएलपी के साथ में या फिर प्राइवेट कंपनी के साथ में, तो वहाँ पे आपके कम होते हैं। प्लस इसको ईजी है बड़ा ही स्टार्ट करना, और अगर आप बंद भी करना चाहते हैं partnership firm को तो वो भी काफ़ी अच्छा यहाँ पे ईजी प्रोसीजर है। कॉन्स की बात करूं तो यार अनलिमिटेड यहाँ पे लायबिलिटी होती है, यानी अगर आपके मान लीजिए कोई भी पार्टनर है तो अगर एक पार्टनर ने कुछ कांड कर दिया तो उसका पूरा इंपैक्ट आपकी पूरी फर्म के ऊपर पड़ता है। इसके अलावा आप partnership firm जो होती है उसका जो नाम होता है वो बेसिकली आपका सिक्योर नहीं रहता है, कोई भी नाम यहाँ पे आप रख सकते हो और आप ही के नाम से मल्टीपल partnership firm यहाँ पे चल सकती है, उसको आप सिक्योर वगैरह नहीं कर पाओगे, जैसे कि नॉर्मली एलएलपी के अंदर होता है या फिर प्राइवेट कंपनी के अंदर होता है। तो गाइस अब आप लोगों के यहाँ पे सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे कि इंडिया के अंदर एक partnership firm वगैरह कैसे क्रिएट होती है। बाकी गाइस अगर आप लोगों को एक टेक एक्सपर्ट की यहाँ पे हेल्प चाहिए क्रिएशन वगैरह कराने के लिए या फिर सर्विस की रिक्वायरमेंट है, मैंने लिंक ऑलरेडी आपको लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर जो है प्रोवाइड कर रखी है और मैंने आप लोगों को अच्छे से यहाँ पे जो है बता दिया है कि फर्स्ट स्टेप में आपको डेट क्रिएट करनी है, ड्राफ्ट करनी है, स्टैम्प पेपर के ऊपर प्रिंट कराना है, नोटराइज कराना है, उसके बाद में चाहो तो आप आरओएफ के साथ में जा सकते हो, वरना डायरेक्टली सिंपली आपको पैन कार्ड के लिए अप्लाई करना है, फिर एक करंट अकाउंट ओपन करना है, तो अल्टीमेटली आप अपना बिजनेस यहाँ पे रन करने लग जाओगे जैसे आपका करंट अकाउंट वगैरह ओपन होता है। So guys hope you like this video, please subscribe channel. अगर आप लोग के कोई भी डाउट्स है कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर बताइए। Thank you guys, thank you very much.